नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube platform Sandhya computer classes पर। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, rscit मुख्य परीक्षा 7 मई को तो ये आ, पूरी हो चुकी है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वे स्टूडेंट तैयार हो जाइए जिनका एग्जाम 14 मई को आयोजित होने वाला है। मतलब आपके समक्ष भी मात्र 5 दिनों का समय शेष बचा है, तो आप भी लग जाइए अपनी तैयारी के अंदर और sandhya computer के साथ में जुड़ के आप उन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए जो एग्जाम के अंदर हूबहू दिखने वाले हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं बिना टाइम गवाए आप पहले क्वेश्चंस की ओर बढ़ता हूं। डॉक्यूमेंट में किसी निश्चित लोकेशन पर पहुंचने के लिए कौन से ऑप्शंस का प्रयोग किया जाता है? मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एमएस वर्ड का वह कौन सा कमांड है जो डॉक्यूमेंट के अंदर किसी निश्चित लोकेशन पर पहुंचाने का कार्य करता है? तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन सीधा सीधा बना है, करेक्ट आंसर हो जाएगा बुक मार्क। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बुक मार्क करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये इंसर्ट मेन्यू के अंदर उपस्थित होता है। मैं इन सभी ऑब्जेक्ट का विश्लेषण आपको नीचे थ्योरी कंटेंट के माध्यम से आपके समक्ष बता रहा हूं, तो आप इन कंटेंट को अवश्य देख लेना, क्योंकि जितने भी ऑब्जेक्ट है मैंने उन सभी को क्लियर करवाने की कोशिश की है। देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बुक मार्क की बात हो जाती है तो ये इंसर्ट मेन्यू में उपस्थित महत्वपूर्ण कमांड है जिसके द्वारा डॉक्यूमेंट में किसी निश्चित लोकेशन पर पहुंच सकते हैं। अच्छे से ये याद रख लेना, आप सब तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इनका। हाइपरलिंक की बात हो जाती है, यह भी इंसर्ट मेन्यू का महत्वपूर्ण कमांड होता है। इसके शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ में के होती है, शॉर्टकट कुंजी के होती है। ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यह डॉक्यूमेंट में किसी अन्य फाइल या तस्वीर को लिंक करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। अगर आप किसी फाइल को अन्य फाइल के साथ में लिंक करना चाहते हैं तो आप हाइपरलिंक का उपयोग कर सकते हैं। मेल मर्ज की बात होती है तो ये मेलिंग मेन्यू में उपस्थित महत्वपूर्ण कमांड होता है जो किसी दस्तावेज को एक साथ बहुत सारे लोगों को भेजने की सुविधा प्रदान करता है। नेक्स्ट बात हो रही है मैक्रो की। अच्छा क्वेश्चन से मैक्रो के बारे में कई बार क्वेश्चन सीधा सीधा बनता है। पहली बात तो मैक्रो किस कमांड के अंदर होता है, किस मेन्यू के अंदर होता है, व्यू मेन्यू के अंदर उपस्थित होता है। ये वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट के अंदर छोटे प्रोग्राम कहलाते हैं। कौन से? मैक्रो। अल्ट के साथ में F8 इसकी क्या होती है, शॉर्टकट की होती है। अल्ट के साथ में F8 किसकी होती है, मैक्रो की होती है, और इसका उपयोग शॉर्टकट कुंजी बनाने के लिए भी किया जाता है। अच्छा कमांड है, आपके एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपोर्टेंट कह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 आप सभी की स्क्रीन के सामने है। निम्नलिखित में से किसी वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम के नाम से जाना जाता है? तो आपको अच्छे से मेरे प्यारे विद्यार्थियों ध्यान रखना है कि वर्ड प्रोसेसिंग किसको कहा जाता है, एमएस वर्ड को कहा जाता है। पावर पॉइंट को तो प्रेजेंटेशन कहा जाता है, एक्सेल को स्प्रेडशीट कहा जाता है, ये अवश्य याद रख लेना। और एमएस एक्सेल होता है ना, इसको डेटाबेस प्रोग्राम कहा जाता है। इसको क्या बोलेंगे, डेटाबेस प्रोग्राम के नाम से जाना जाता है। देखिए आप अच्छे से क्वेश्चंस को नजरअंदाज मत, आप देख लीजिए एक बार अच्छे से क्वेश्चंस को समझने की कोशिश कीजिएगा।
एमएस वर्ड की जब बात हो जाती है ना तो इसको वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम कहा जाता है। इसके अंदर बनने वाली फाइल को डॉक्यूमेंट कहा जाता है, यानी एमएस वर्ड के अंदर तैयार की गई फाइल को क्या कहा जाता है, डॉक्यूमेंट के नाम से जाना जाता है। एमएस पावर पॉइंट की बात होती है तो इसे प्रेजेंटेशन प्रोग्राम कहा जाता है। इसका उपयोग इसका उपयोग प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किया जाता है आ, और इसका जो पेज होता है ना वो क्या कहलाता है, स्लाइड कहलाता है। अच्छे से याद रख लेना, एमएस पावर पॉइंट का पेज स्लाइड के नाम से जाना जाता है। और पावर पॉइंट के अंदर अवश्य याद रखना, न्यू स्लाइड की तो क्या होती है, कंट्रोल एम होती है, और डुप्लीकेट स्लाइड की क्या होती है, कंट्रोल डी होती है। इसके अलावा एक्सेल की बात होती है तो एक्सेल को स्प्रेडशीट प्रोग्राम कहा जाता है। इसके अंदर बनने वाली फाइल को बुक या वर्कबुक कहा जाता है। इसके अंदर बुक के अंदर सीट की संख्या डिफॉल्ट कितनी होती है, तीन होती है। कितनी होती है, तीन। एक्सेस की बात करें तो एक्सेस को डेटाबेस प्रोग्राम के नाम से जाना जाता है। आप चाहो तो इस, इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों। ये सभी के सभी आपके MS PowerPoint, MS Access, MS Word, MS Excel, ये सभी आपके महत्वपूर्ण आपके सॉफ्टवेयर होते हैं जो एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट आपके rscit के अंदर महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number third, Microsoft Word का एक्सटेंशन नेम क्या होता है? एक्सटेंशन नेम यानी उस फाइल का पता करने के लिए जो फाइल होती है उसके पीछे लगने वाला नाम होता है डॉट के बाद में, वो एक्सटेंशन कहलाएगा। तो पीपीटीएक्स तो पावर पॉइंट का होता है, dot D O C X correct answer हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी विकल्प है ना, ये इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाता है। ये टी एक्स टी ये किसका होता है, तो ये तो मेरे प्यारे विद्यार्थी नोट पेड का होता है। किसका होता है, नोट पेड का। और वर्ड पेड का क्या होता है, आर टी एफ होता है। वर्ड पेड का क्या होता है, आर टी एफ होता है। देख लीजिए इसका विश्लेषण मैं और भी बता रहा हूं। एमएस वर्ड का extension name dot D O C X होता है और एक्सटेंशन के माध्यम से किसी भी फाइल की पहचान कर सकते हैं। पीपीटीएक्स किसका हो जाएगा, पीपीटीएक्स मेरे प्यारे विद्यार्थियों माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का एक्सटेंशन नेम होता है। और डॉट टी एक्स टी होता है ना, ये नोट पेड का होता है। किसका होता है, नोट पेड का होता है। देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट का प्रकार है। अच्छे से आपको याद रखना है कि एमएस वर्ड है ना, इसके अंदर डिफॉल्ट फॉन्ट कौन सी होती है जो डायरेक्टली आपको सामने दिखाई देती है, तो डिफॉल्ट फॉन्ट तो कौन सी हो जाएगी, कैलिबरी हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी, कैलिबरी। बॉडी भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है, कैलिबरी होती है। और एरियल है, टाइम्स न्यू रोमन है, कैम्ब्रिया है, सेंचुरी है, ये सभी के सभी फॉन्ट के प्रकार है जो एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं। तो आप भी याद रखना, ये सभी होती तो फॉन्ट है, बट ये कैलिबरी है ना, इसके डिफॉल्ट फॉन्ट कहलाती है। और आगे थोड़ा इसके बारे में एक्स्ट्रा पढ़ लेते हैं। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट होती है ना, डिफॉल्ट फॉन्ट क्या होती है, कैलिबरी होती है। क्या होती है, कैलिबरी बॉडी होती है। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज पूछे तो डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होती है, ग्यारह होती है। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट स्टाइल पूछे तो स्टाइल कौन सी होती है, डिफॉल्ट रेगुलर होती है। बाकी बोल्ड करना, इटैलिक होता है, रेगुलर होता है, अंडरलाइन होता है, सभी स्टाइल होती है, बट इसमें से रेगुलर रहती है ना, वो डिफॉल्ट स्टाइल कहलाती है।
आगे वाला क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, हेडर व फुटर को इंसर्ट करने का कमांड किस टैब में उपस्थित होता है? अगर आप डॉक्यूमेंट में हेडर और फुटर डालना चाहते हैं तो हेडर और फुटर डालने का उद्देश्य होता है दस्तावेज को सुंदर बनाने के लिए इसको दिखाया जाता है। इसलिए आप कह सकते हैं कि भाई हेडर एंड फुटर आप डालने के लिए किस टैब में जाओगे, इंसर्ट मेन्यू के अंदर जा सकते हैं। ऑप्शन ए विकल्प यहाँ से क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंसर्ट टैब में हेडर व फुटर इंसर्ट मेन्यू के अंदर उपस्थित होते हैं। हेडर ये पेज के सबसे ऊपर वाले भाग में डाला जाता है। आ, इसके द्वारा फाइल के सभी पेजों के साथ एक साथ आकृति या इत्यादि को कंटेंट डाला जा सकता है। फुटर डॉक्यूमेंट के सबसे नीचे वाले भाग में डाला जाता है और ये एक पेज के अंदर डालेंगे तो सभी फुटर वाले पेज के अंदर ये दोहराया जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से कौन सा अलाइनमेंट डिफॉल्ट होता है? वैसे अलाइनमेंट तो ये चारों होता है। कल वाले जो सात मई को एग्जाम हुआ उसमें ये पूछा गया था कि ऐसा कौन सा अलाइनमेंट है जो दाएं व बाएं मार्जिन समान देता है, दाएं और बाएं ओर से सेम मार्जिन देता है, तो इसका मतलब वहां पे जस्टिफाई था। जस्टिफाई की शॉर्टकट की कंट्रोल जे होती है, सेंटर की कंट्रोल ई होती है, राइट की कंट्रोल आर हो जाएगी और लेफ्ट की कंट्रोल एल हो जाएगी। और यहाँ पे पूछा है डिफॉल्ट होता है तो डिफॉल्ट तो कौन सा हो जाएगा भाई, लेफ्ट साइड हमेशा डिफॉल्ट होती है ना, बिल्कुल ऑप्शन ए करेक्ट आंसर बन जाता है। तो लेफ्ट इसके द्वारा टेक्स्ट को बाईं ओर के बाईं ओर से लिखा जा सकता है, लेफ्ट साइड यानी इसकी शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ में एल होती है। राइट की बात करें तो इसके द्वारा टेक्स्ट को दाएं ओर लिखा जा सकता है यानी राइट साइड में लिखा जा सकता है। राइट का मतलब क्या हो जाएगा, दायां, राइट का मतलब क्या हो जाएगा, दायां, और लेफ्ट का मतलब क्या हो जाएगा, बायां। इतना तो आपको मालूम होगा। दाईं ओर से लिखने के लिए राइट का उपयोग करेंगे और कंट्रोल आर इसकी शॉर्टकट की जो होती है। सेंटर इसके द्वारा टेक्स्ट को बीच में लिखा जा सकता है और कंट्रोल ई इसकी क्या होती है, शॉर्टकट की। इसके अलावा जस्टिफाई का एग्जाम में कल क्वेश्चन बना था कि ये इसके द्वारा किसी भी टेक्स्ट को दोनों साइड से यानी जस्टिफाई किया जा सकता है और कंट्रोल के साथ में जे दबाएंगे तो जस्टिफाई की शॉर्टकट की लागू हो जाती है और इसके द्वारा दोनों ओर से अलाइन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन के सामने सेवन है। एम एस वर्ड 2010 में पैराग्राफ का फर्स्ट लेटर कैपिटल एवं बड़ा प्रदर्शित करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग कर सकते हैं? तो आप कह सकते हैं पहला वर्ड होता है ना वो काफी बड़ा दिखाना, और इस तरह से आप कैसे यह उपयोग में लेंगे, आप सभी को याद रखना इसका उपयोग तो ड्रॉप कैप से होगा। किसका? ड्रॉप कैप ये इंसर्ट के अंदर होता है और इसके द्वारा आप किसी भी वर्ड का पहला अक्षर बहुत कैपिटल दर्शा सकते हैं। देखिए ड्रॉप कैप ये इंसर्ट मेन्यू में उपस्थित होता है। इसका प्रयोग पैराग्राफ या लाइन के पहले अक्षर को अपनी आवश्यकता अनुसार ड्रॉप या कैपिटल कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड आर्ट की बात होती है तो इस वर्ड आर्ट को इंसर्ट मेन्यू के अंदर देखा जा सकता है और किसी भी पेज के अंदर टेम्पलेट नाम डिजाइन करने के लिए इसका वर्ड आर्ट का प्रयोग किया जा सकता है। क्विक पार्ट जल्दी से जोड़ना इंसर्ट मेन्यू में उपस्थित होता है। इसके प्रयोग से हम अपने डॉक्यूमेंट में तुरंत पाठ्य के टुकड़े को या सारांश को या लेखक का नाम, वर्ग, टिप्पणी, विशेष टिप्पणियां कह सकते हैं, कंपनी का नाम हो सकता है, कंपनी का पता, इन इत्यादि को आप एक्स्ट्रा जोड़ सकते हैं। और clip art, clip art insert menu के अंदर उपस्थित होता है और इसके द्वारा आप फाइल या इंटरनेट के माध्यम से पिक्चर्स आदि इत्यादि इंसर्ट कर सकते हैं और इसको रेडी टू यूज भी कहा जाता है। इतना याद रख लेना, इसको क्या कहा जाता है, रेडी टू यूज अथवा रेडी टू इमेज के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, नया डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। कल क्वेश्चन डाला था ये, आप सभी को याद रखना। नया डॉक्यूमेंट तैयार करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल एन का उपयोग करेंगे। किसका? Control N, control C copy की होती है, कंट्रोल ओ ओपन की होती है, कंट्रोल एस किसकी हो जाएगी, सेव की होती है। तो ये भी आप लोग अवश्य याद रखना। हालांकि आपको यहाँ पे मैंने सभी शॉर्टकट कीज के बारे में बताया हुआ है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मैंने अच्छा कंटेंट आपको पेश करवाने की कोशिश की है। देखिए कंट्रोल एन नया डॉक्यूमेंट बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कंट्रोल सी सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट की कॉपी करने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। कंट्रोल ओ सेव की हुई फाइल को खोलने के लिए आप इस शॉर्टकट की का उपयोग कर सकते हैं। और कंट्रोल एस का मतलब होता है कि भाई किसी भी डॉक्यूमेंट को आप परमानेंट सेव करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल एस का उपयोग करेंगे। नेक्स्ट, अपने टेक्स्ट के इंडेंट देने के लिए आप खाली जगह टैब पर पैराग्राफ ग्रुप में डिक्रीज और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग करते हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, डिक्रीज और इंक्रीज इंडेंट तो कहाँ पे होता है? ये तो होम मेन्यू के अंदर ही उपस्थित होता है। देख सकते हैं और भी डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट ये होम मेन्यू में पैराग्राफ ग्रुप के अंदर उपस्थित होता है। बिल्कुल इंक्रीज इंडेंट का मतलब होता है सिलेक्ट किए हुए पैराग्राफ की दूरी बढ़ाने के लिए इंक्रीज का उपयोग किया जाएगा और दूरी को बढ़ाया गया है उसको वापस कम करने के लिए डिक्रीज इंडेंट का उपयोग कर सकते हैं। और इस टॉप इंपॉर्टेंट टॉपिक के अंदर जो टेन टॉप टेन में से जो अंतिम क्वेश्चंस आपके सामने हैं और इन टैप टॉप टेन क्वेश्चंस में से मैंने आपको थ्योरी कंटेंट के माध्यम से अच्छा यहाँ पे पेश करवाने की कोशिश की है। मतलब दस क्वेश्चंस में मैंने कम से कम चार चार प्रत्येक क्वेश्चंस को एक्स्ट्रा डालने की कोशिश की है। मतलब चालीस से ज़्यादा क्वेश्चन हमने पढ़ लिए ऐसे देखे तो। आ, देख सकता है क्वेश्चन नंबर टेन है, डॉक्यूमेंट में किसी कुंजी का नया पेज इंसर्ट किया जाता है। तो देखिए आपको याद रखना है, आप डॉक्यूमेंट में ऐसी कौन सी कुंजी है जो दबाने से नया पेज आ जाता है, तो आप कौन से इसमें से कौन सी की दबा सकते हैं, एंटर। यानी एंटर की को ज़्यादा बार दबाने से डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिक नया पेज दर्ज करवाता है। तो भी देख लेते हैं, पेज अप डॉक्यूमेंट के अगले पेज पर जाने के लिए पेज अप का उपयोग किया जाता है। एंटर पैराग्राफ में नया पेज इंसर्ट करने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं और ओके वगैरह जो ऑप्शन होता है उसको लागू करने के लिए एंटर दबा सकते हैं। बैक स्पेस बाई ओर के अक्षरों को मिटाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है और डिलीट का मतलब हो जाएगा वही दाईं ओर से मिटाने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। तो ये आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अच्छा क्वेश्चन है ये, आपके एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपोर्टेंट है। और आई होप आप सभी को वीडियो का भी पसंद आया होगा। अगर आपने वीडियो को पसंद किया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलेंगे एक और अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।